Hello class tenth students, pair of linear equation in two variable के फर्स्ट एक्सरसाइज के सेकंड क्वेश्चन को हम लोग आज की वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन कह रहा है on comparing the ratio a one by a two, b one by b two, c one by c two, find out whether the lines representing the following pair of linear equations intersect at a point, are parallel और कोइंसिडेंट। हमें बताना है कि यहाँ पे हमें कई सारे लाइंस गिवन है। ये जो आपको एक इक्वेशन दिखता है ना, वो एक लाइन को रिप्रेजेंट करता है ग्राफ के ऊपर। ये जो आपको इक्वेशन दिख रहा है ये भी एक लाइन ही है। जितने भी आपको इक्वेशंस दिखते हैं मैथमेटिक्स में वो सारे के सारे क्या हैं, एक लाइन है जो कि लीनियर इक्वेशंस हो। सारे इक्वेशन कहना गलत होगा, ऐसे इक्वेशन जो कि लीनियर इक्वेशन हो वो सारे के सारे एक लाइन को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे ये एक लाइन है, ये एक लाइन है, क्योंकि ये सब लीनियर इक्वेशंस हैं। क्वेश्चन बताना है क्योंकि ये एक लाइन है, ये भी एक लाइन है, पता करिए ये दोनों लाइन आपस में एक पॉइंट पे टकराएंगी कि नहीं टकराएंगी, या फिर पैरेलल होंगी या फिर कोइंसिडेंट होंगी। जैसे यहाँ पे दो लाइन है ना फर्स्ट वाले केस में, तो ये दोनों लाइन आपस में इंटरसेक्ट करेंगी कि पैरेलल होंगी कि कोइंसिडेंट होंगी, हमें ये बताना है a one by a two, b one by b two, c one by c two check करके। तो हमें क्या फाइंड करना है कि लाइंस आपस में इंटरसेक्ट कर रही हैं कि नहीं, पैरेलल हैं कि नहीं, कोइंसिडेंट हैं कि नहीं। और क्या देख के बताना है हमें ये चीज़ें, हमें ये चीज़ें a one by a two, b one by b two, c one by c two check करके बताना है। ठीक है, तो चलिए पहले फॉर्मूला समझते हैं। फॉर्मूला क्या है, तो देखिएगा फॉर्मूला है, मैं आपको यहाँ पे किनारे फॉर्मूला लिख के बता रहा हूँ। फॉर्मूला कहता है कि लेट से आपके पास एक इक्वेशन, दो इक्वेशन ऑफ लाइंस है, a one x plus b one y plus c one equals to zero. आपके पास एक और इक्वेशन ऑफ लाइन है, a two x plus b two y plus c two equals to zero. तो अगर a one by a two निकालिए और वो अगर इक्वल नहीं आया b one by b two के, उस केस में जो लाइंस होती हैं वो इंटरसेक्टिंग नेचर की होती हैं, मतलब इंटरसेक्ट करेंगी एट पॉइंट, एक पॉइंट पे, इंटरसेक्ट एट वन पॉइंट। ठीक है, और अगर a one by a two ये इक्वल रहा b one by b two के, उस केस में आप c one by c two भी निकालिए। अगर c one by c two ये इक्वल नहीं आता है a one by a two और b one by b two के, इस केस में लाइंस जो हैं वो पैरेलल होंगी। और अगर a one by a two ये b one by b two के इक्वल है और ये c one by c two के इक्वल है, तो फिर इस केस में कोइंसिडेंट लाइंस होती हैं। कोइंसिडेंट मतलब एक के ऊपर एक। ठीक है, तो अगर बराबर नहीं आया तो इंटरसेक्ट, और दो बराबर हैं और तीसरा वाला बराबर नहीं है तो पैरेलल, और तीनों के तीनों इक्वल हैं तो मतलब कोइंसिडेंट। ठीक है, तो सबसे पहले फर्स्ट वाला सॉल्व करेंगे।
फर्स्ट वाला क्या है, five x minus four y equals plus eight equals to zero, seven x plus six y minus nine equals to zero. यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ five x minus four y plus eight equals to zero, फिर थोड़ा सा जगह छोड़ के मैं लिख रहा हूँ seven x plus six y minus nine equals to zero, ठीक है। और ध्यान से देखिएगा, इसके नीचे लिखिएगा a one x plus b one y plus c one equals to zero, और इसके नीचे लिखिएगा a two x plus b two y plus c two equals to zero, ठीक है। ये चीज़ें आपको लिखनी होंगी। पहले वाले इक्वेशन के नीचे लाइन का जनरल फॉर्म लिख दीजिएगा, दूसरे वाले के नीचे लाइन का जनरल फॉर्म, ठीक है। अब आपको यहाँ पे कंपैरिजन करना है। अब ध्यान से देखिए, ए वन की वैल्यू फाइव है, ठीक है, और बी वन की वैल्यू क्या है, माइनस फोर है, साइन भी ध्यान में लेना है। सी वन की वैल्यू एट है, ए टू की वैल्यू सेवन है, बी टू की वैल्यू सिक्स है और सी टू की वैल्यू है माइनस नाइन। तो इन सब बातों का ध्यान देना है। ए वन की वैल्यू क्या है, फाइव है, बी वन की वैल्यू क्या है, माइनस फोर है, सी वन की वैल्यू क्या है, एट है, ए टू की वैल्यू क्या है, सेवन है, बी टू की वैल्यू क्या है, सिक्स है, सी टू की वैल्यू क्या है, माइनस नाइन है। अब देखिएगा हमें क्या करना था, पहले a one by A two और b one by B two निकालना था। सबसे पहले a one by A two निकालेंगे, a one by A two निकालेंगे और फिर b one by B two निकालेंगे। पहले साइन मत देख लीजिएगा कि बीच में क्या साइन लगाना है, पहले साइन को लिए जगह छोड़ दीजिएगा, ठीक है। A one by A two मतलब फाइव बाई सेवन और b one by B two मतलब माइनस फोर बाई सिक्स। आपने क्या किया, a one by A two यानी five by seven, b one by B two यानी माइनस फोर बाई सिक्स। क्या ये वाला नंबर और ये वाला नंबर आपस में इक्वल होगा? नहीं इक्वल होगा भाई, ये वाला पॉजिटिव नंबर है, ये वाला नेगेटिव नंबर है, वैसे इक्वल नहीं होंगे। तो यानी बीच में कौन सा साइन आएगा, नॉट इक्वल का साइन आएगा, इसलिए ऊपर भी किसका साइन आएगा, नॉट इक्वल का साइन आएगा। और अब जानते हैं कि अगर a one by A two b one by B two के इक्वल नहीं है, उस केस में लाइन्स होती हैं वो इंटरसेक्ट करती हैं। तो यानी ये कौन सा केस है, इंटरसेक्टिंग का केस है, इंटरसेक्टिंग लाइंस, इंटरसेक्टिंग लाइंस। कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती हैं, एक पॉइंट पे, एट वन पॉइंट, ठीक है, क्लियर है। पहले वाले का आंसर आ गया, दूसरे वाले के लिए निकालेंगे, तब तक इसे नोट कर लीजिए। अब दूसरा वाला देखिए क्या है, nine x plus three y plus twelve equals to zero, eighteen x plus six y plus twenty four equals to zero. यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ नीचे nine x plus three y plus twelve equals to zero, इसके नीचे मैं लिख रहा हूँ eighteen x, eighteen x plus six y plus twenty four equals to zero, ठीक है।
तो इसके नीचे लिखेंगे a one x plus b one y plus c one equals to zero, a two x plus b two y plus c two equals to zero, ठीक। फिर a one a two b one b two c one c two value निकालेंगे। ए वन की वैल्यू नाइन है, बी वन की वैल्यू थ्री है, सी वन की वैल्यू ट्वेल्व है, ए टू की वैल्यू एटीन है, बी टू की वैल्यू सिक्स है, सी टू की वैल्यू टू ट्वेंटी फोर है। साइन सब में पॉजिटिव था तो दिक्कत कोई थी नहीं। ए वन की वैल्यू नाइन आई, बी वन की वैल्यू थ्री आई, सी वन की वैल्यू ट्वेल्व आई, ए टू की वैल्यू एटीन आई, बी टू की वैल्यू सिक्स आई, सी टू की वैल्यू ट्वेंटी फोर आई, है ना। इतना, इतने में तो कोई दिक्कत नहीं होगा आई थिंक। अब देखिएगा आगे हम लोग क्या करेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा। हमें सबसे पहले क्या निकालना होता है, a one by a two, b one by b two, सबसे पहले वही निकालेंगे। तो मैं a one by a two निकालूंगा, b one by b two निकालूंगा, देखते हैं कौन सा साइन आएगा बीच में। A one by a two मतलब nine by eighteen, nine by eighteen cut होने के बाद वन बाई टू आएगा, और b one by b two मतलब थ्री बाई सिक्स, ये भी कट होने के बाद वन बाई टू आएगा। A one by a two मतलब nine by eighteen, b one by b two मतलब थ्री बाई सिक्स, ठीक है। तो इनको सॉल्व किया वन बाई टू आया, इसको भी सॉल्व किया वन बाई टू आया, दोनों इक्वल आ रहे हैं। जब दोनों इक्वल आ रहे हैं यानी बीच में इक्वल का साइन आएगा, ऊपर भी इक्वल का साइन आएगा, यहाँ पे भी इक्वल का साइन आएगा। और जब इक्वल का साइन आता है तो दो केसेस बनते हैं, अब या तो ये केस होगा या तो ये केस होगा। अब उसको फाइंड करने के लिए हमें c one by c two निकालना पड़ेगा, तो c one by c two भी निकालेंगे, ठीक है। C one by c two, c one by c two में क्या करेंगे, ट्वेल्व बाई ट्वेंटी फोर करेंगे, और क्या, तो ये जाएगा twelve by twenty four, twelve two ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, इसलिए इसकी वैल्यू भी वन बाई टू आएगी, यानी यहाँ पे भी इक्वल का साइन, यहाँ पे भी इक्वल का साइन, ऊपर भी इक्वल का साइन आएगा। फिर twelve by twenty four one by two ही ना होता है, तो ये तीनों ही आपस में इक्वल हैं, यानी ये तीनों आपस में इक्वल होंगे, यानी ये तीनों आपस में इक्वल होंगे। तीनों जब इक्वल होते हैं तो कौन सा केस आता है, लास्ट वाला, यानी कोइंसिडेंट वाला। तो लाइन क्या होंगी, कोइंसिडेंट होंगी। कोई बताएगा कोइंसिडेंट मतलब क्या होता है? कोइंसिडेंट मतलब ये होता है कि सपोज करिए आपके पास एक लाइन है, ये एक और लाइन जो है वो ठीक इसी के ऊपर है, इसी के ऊपर आपके पास क्या है, एक और लाइन इसी के ऊपर जस्ट, तो कोइंसिडेंट लाइन कहते हैं जो एक दूसरे के ऊपर हो, ठीक है। तो दूसरा वाला भी सॉल्व हो गया है, तीसरा वाला करेंगे, पहले नोट कर लीजिए इसे। तो उम्मीद करता हूँ आपने नोट कर लिया होगा वीडियो को पॉज करके। अब हम लोग थर्ड वाला लगाएंगे, ठीक है। थर्ड वाला क्या है, six x minus three y plus ten equals to zero, two x minus y plus nine equals to zero. अब इसमें मज़ा आएगा, ये इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट टिक लगा लीजिएगा। Six x minus three y plus ten equals to zero है, और नीचे क्या है, two x minus y plus nine equals to zero, ठीक है। इसके नीचे क्या लिखिएगा, a one x plus b one y plus c one equals to zero. इसके नीचे लिखिएगा a two x plus b two y plus c two equals to zero. अब आपके मन में एक दिक्कत आएगी, इस वाई के आगे कोई नंबर ही नहीं है, तो फिर बी टू की वैल्यू निकलेगी कैसे? नंबर है, दिख नहीं रहा है, जिसका कोई नहीं होता है उसके पास भगवान होता है, तो इसलिए इसका भगवान वन होगा, कोई नहीं है उसका वन होगा, ठीक। तो जहाँ कुछ नहीं नंबर लिखा वहाँ वन लगा दीजिए, सबका मालिक एक, ठीक है। ये नियम याद करिएगा, सबका मालिक एक। ए वन का वैल्यू सिक्स है, बी वन का वैल्यू माइनस थ्री है, सी वन का वैल्यू टेन है, ए टू का वैल्यू टू है, बी टू का वैल्यू माइनस वन है, सी टू का वैल्यू नाइन है, ठीक है। तो माइनस वाले केस को ध्यान रखिएगा। ए वन का वैल्यू सिक्स है, बी वन का वैल्यू माइनस थ्री है, सी वन का वैल्यू क्या है, टेन है, ए टू का वैल्यू क्या है, टू है, बी टू का वैल्यू क्या है, माइनस वन है, सी टू का वैल्यू क्या है, नाइन है, ठीक है। अब देखिएगा, इन सारी चीज़ों को मिटा दे रहा हूँ, आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है। अब हम लोग A one by A two निकालेंगे, B one by B two निकालेंगे। A one by A two मतलब six by two, B one by B two मतलब minus three by minus one, ठीक है। A one by A two मतलब सिक्स बाई टू ना, B one by B two मतलब क्या, माइनस थ्री बाई वन, ठीक है। टू और सिक्स को डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, थ्री आएगा ना, और ये माइनस से माइनस कट जाएगा तो थ्री बाई वन यानी थ्री, दोनों आपस में इक्वल है, यानी यहाँ पे भी इक्वल का साइन, यहाँ पे भी इक्वल का साइन। और जब इक्वल का साइन आता है तो अब या तो ये केस होगा या तो ये केस होगा। अब उसके लिए हमें C one by C two निकालना पड़ेगा। C one by C two निकालेंगे, C one by C two, ठीक है। तो सी वन की वैल्यू टेन थी, सी टू की वैल्यू नाइन थी। क्या nine by ten by nine करने पर थ्री बाई थ्री के इक्वल आएगा क्या? कभी नहीं आएगा। टेन बाई नाइन जो है वो थ्री के इक्वल कभी नहीं होगा, यानी बीच में नॉट इक्वल का साइन होगा, यहाँ भी नॉट इक्वल का साइन, यहाँ भी नॉट इक्वल का साइन। तो जब नॉट इक्वल आता है इक्वल वाले केस में, तब लाइंस आपस में पैरेलल होती हैं, ठीक है। तो इस केस में क्या होंगी, लाइंस पैरेलल होंगी, ठीक है। मतलब आप ये सोचिए आप कर क्या रहे हैं, आप बिना इन दोनों का ग्राफ बताए बनाए बिना पता कर ले रहे हैं कि लाइंस इंटरसेक्ट करेंगी, पैरेलल होंगी कि कोइंसिडेंट होंगी। अगर आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई हैं तो मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि x plus y equals to one, x plus x minus y equals to two जो है ये पैरेलल लाइन रिप्रेजेंट करेगा, इंटरसेक्ट करेगा, ये कोइंसिडेंट होगा। हिंट दे रहा हूँ, जैसे इधर जीरो हुआ करता था, इस वन को इधर लेके आ जाइएगा, इस टू को इधर लेके आ जाइएगा, वन इधर आएगा तो माइनस वन हो जाएगा, टू इधर आएगा तो माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका इस फॉर्म का इक्वेशन बन जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।